चाड़क के IAS Academy में आप सभी का स्वागत है आज हम बात करने वाले हैं भुकम के बारे में 3 नवंबर को नेपाल में करीब 11 बचकर 32 मिनट पर 6.4 तरित्ता का भुकम पाया उस समय 37 लोगों की मौत की खबर भी आई काठमांडू पोस्ट के अनुसार सुबह तक की आकड़ा 141 तक पहुँच गया सैक्रो घरों में नुकसान की खबर भी आई हाला कि इसका कोई आधिकारिक आकड़ा अभी नहीं आया है नेपाली मीडिया के अनुसार भुकम का केंदर काठमांडू से 331 किलोमेटर उत्तर पशिम में 10 किलोमेटर जमीन के नीचे था जाजर कोट और रुकुम पश्मी जिले में भुकम का असर सबसे जादा देखा गया है यहां अब तक 105 और 36 लोगों की मौत हो चुकी है नेपाल की प्रधान मंतरी पुष्प कमल देहल प्रचंड हालात का जाज़ा लेने के लिए जाजर कोट पहुँच चुके है भुकम का असर भारत में भी देखने को मिला है दिल्ली NCR के अलावा उत्रप्रदेश, मध्यप्रदेश, राजस्तान, हरियाना, पंजाब और बिहार की राज़धानी पटना में जटके महसूस किये गए थे हाला कि भारत में किसी तरह के जानमाल का नुकसान नहीं हुआ है इसकी अभी तक कोई खबर नहीं आई है करीब 9000 लोगों की मौत हो गई थी इस भुकम्प ने देश के भुगोल को भी विगार दिया था University of Cambridge के Tectonic Expert James Jackson ने बताया है कि भुकम्प के बाद काठमांडू के नीचे की जमीन 3 मिटर यानि करीब 10 फिट दक्षिन के और खिसक गई हलाके दुनिया की सबसे बड़ी परवचोटी Everest के भुगोल में किसी भी बदला के संकेत नहीं है नेपाल में आया ये भुकम्प 20 बड़े परमानूं बोमो जितना शक्तिशाली भी था अब यहां सवाल ये उपता है कि बार बार भुकम्प क्यों आ रहे है तो सबसे पहले हम देखते हैं कि भुकम्प आता क्यों है हमारी धर्ती की सता मुख्य तोर पर साथ बड़ी और कई छोटी छोटी टेक्टॉनिक प्लेट से मिलकर बनी है ये प्लेट्स लगातार तैरती रहती है और कई बार आपस में टकरा जाती है तकराने से कई बार प्लेट्स के कोने मुड़ जाते हैं और जादा दबाब पढ़ने पर ये प्लेट्स तूटने लगती है ऐसे में नेचे से निकली उर्जा बाहर के और निकलने का रास्ता खोश्ती है और इस डिस्टर्बेंस के बार भुकम्प आता है बात करते हैं आपके भुकम्प कहां आता है यानि कि विश्व में भुकम्प सबसे ज़्यादा कहां आते हैं भुकम्प किसी भी समय किसी भी स्थान पर आ सकते हैं लेकिन इतिहास से ये पता चलता है कि वे साल दर साल एक ही सामाने पैटर्न पर आते हैं मुख्यत प्रत्वी के तीन बड़े छेत्रों में भुकम्प सबसे जादा आते हैं। दुनिया के सबसे बड़ी भुकम्प बेल्ट परेदी प्रशांत भुकम्प ये बेल्ट प्रशांत महसागर के किनारे पाई जाती हैं। जहां हमारे ग्रह के लगभग 81% सबसे बड़े भ रही हैं। इन सब्डक्शन जोन में भुकम्प लेटों के बीच फिसलन और प्लेटों के भीतर तूटने के कारण आते हैं। परीदी प्रशांत भुकम्प ये बेल्ट में आने वाले भुकम्पों में 9.5 चिली भुकम्प जो की 1960 में आया और 9.2 अलासका भुकम्प 1964 शामि हैं। यह बेल्ट दुनिया के सबसे बड़े भुकम्पों में से लगभग 17% के लिए जिम्मेदार है। तीसरी प्रमुक बेल्ट जल मगन मध्य अट्लांटिक कटक का अनुसरन करती है। कटक उस्थान को चिन्हित करता है जहां दो टेक्टॉनिक प्लेटे अलग-अलग फ के उपर स्थिथे ने कम से कम 6.9 जितने बड़े भुकम्प का अनुभव किया है। बाकी जटके विश्व के विपिन छित्रों में बिखरे हुए हैं। अगर भुकम्प से तबाही की बात करें यानि कि रियक्टर स्कैल पे जो भुकम्प आते हैं उनका क्या आसर होते हैं बात करें तो 0-1.9 सीमा में सिस्मो ग्राफ से ही भुकम्प के बारे में जानकारी मिलती है। 2-2.9 में हलका कमपन महसूस होता है। 3-3.9 में जब कोई ट्रक नस्दीक से गुजरता है तो ऐसा ही एसर होता है। 4-4.9 में घरों की खिड़कियां तूट सकती हैं और दिवारो पर टंगी फ्रेम भी गिर सकती है। 5-5.9 में फरनीचर हिल सकता है। 6-6.9 में इमारतों की नीम दरक सकती है और उपरी मंजिलों को नुकसान हो सकता है। 7-7.9 में इमारतें गिर जाती हैं और जमीन के अंदर बौजूद पाइप फट जाते हैं। भारत में अरावली पर्व में एक ब्रंच रेखा है, यह बर उक्राश रेखा राजस्तान के पूर्वित तट से होती हुई, धरमशाला तक जाकर मिलती है। इसमें राजस्तान के जैपूर, अजमीर, भरतपूर इलाके शामिल हैं। अरावली परवत में जो धरारे हैं। इनमें हल्चर शुरू हो चुकी है अब ऐसे भुकम के जटके जैपुर समेत इस से सटे हुए अन्य इलाकों में भी आते रहेंगे जैपुर जोन 2 में आता है पश्चमी राजस्तान जोन 3 में आता है इसमें सामान्य भुकम के जटके आते हैं भुकम के अभी तक के इतिहास के अगर बात करे तो सबसे जानलेवा भुकम चीन में 1556 में आया था जिसमें 8,30,000 लोगों की मौत हो गए थी त्रिवता के लिहाज से अब तब का सबसे खतरनाक भुकम चिली में 22 मैं 1960 को आया था रियक्टर स्केल पर इसकी त्रिप्ता 9.5 थी इसके वज़े से आय सुनामी से दक्षनी चिली, हवाई द्वीब, जापान, फिलिपिन्स, पूर्वी न्यूजिलेंड, दक्षनी पूर्वी ऑस्ट्रेलिया समेथ कई देशों में भयानक तबाही मची थी इसमें 1655 लोगों की मौत हुई थी जबकि 3000 लोग घायल हो गये थे इसके साथ ही आज का ये टॉपिक यहीं पर समाप्त होता है हम फिर मिलेंगे एक नए विशे के साथ आप हमारे यूट्यूब चैनल को लाइक, शेर और सब्सक्राइब जरूर करें धन्यवाद